नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों। देखिए, UP POLICE का एग्ज़ाम जो आपका होने वाला है बहुत जल्द, तो अब इसके लिए टाइम आपको पता है बहुत कम बचा है, क्योंकि जनवरी तो आ ही गया है हमारा और फरवरी में एग्ज़ाम है, ऐसी डेट है। हालाँकि ऑफिशियल नहीं है लेकिन डेट तो है ही भाई, पेपर होने के चांसेस पूरे दिख रहे हैं जो भी नोटिस वायरल हो रहे हैं उनसे। तो मैं बस आपसे इतना कहूँगा कि आप इतने कम टाइम में, और जीएस के आ रहे हैं 38 क्वेश्चंस, 38 प्रश्न आ रहे हैं, तो जीएस को कैसे याद करेंगे, उसको कैसे कवर करेंगे, जीएस को किस तरीके से पढ़ें कि आप मैक्सिमम स्कोर ठोक पाएँ एग्जाम में, इसको समझना है आपको। देखो बेटा, जीएस कम समय में कैसे याद करोगे आप, इसके लिए मैं आपके लिए बेस्ट STRATEGY लेके आया हूं, किस रणनीति से आपको जीएस को पढ़ना है। सबसे पहला, मैंने आपको जीएस के इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दिए हैं इससे पिछली वाली वीडियो में, आप वो देख लीजिए चैनल पर जाके, ठीक है, लाइव वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगी। तो दूसरी जरूरी बात यह है बेटा कि आपको सबसे पहली बात तो यह, केवल और केवल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने हैं। आप पूरी थ्योरी अगर पढ़ने बैठ गए ना जीएस की, वो आपको याद नहीं होगी। केवल इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने हैं। आपको लग रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता से क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर उठाओ देखो, हाँ सर पूछा गया है, सिंधु घाटी सभ्यता पूरी चाट लो। विटामिन से क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, पूरे विटामिन पढ़ लो मेरे भाई। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं सिर्फ वही पढ़ने हैं, पहली बात। दूसरी चीज बेटा याद रखना, यूपी स्पेशल आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। यूपी स्पेशल से क्वेश्चन आते हैं, यूपी का करंट अफेयर और यूपी स्पेशल पूरी जीएस। ज्यादा कठिन नहीं है, अगर आप ऊपर ऊपर का जरूर पढ़ लेंगे तो आपको उसमें ही बहुत कुछ कवर हो जाएगा। और यूपी स्पेशल में यूपी की जो जनगणना है प्यारे बच्चों, कौन सी जनगणना आपको भारत की नहीं देखनी, आपको जनगणना यूपी की, यूपी 2011 की जनगणना में यूपी के जो डेटा है वो देखना है। कौन से जिले का लिंगानुपात सबसे ज्यादा है, कौन से जिले में महिला साक्षरता ज्यादा है, बहुत सारे प्रश्न हैं जनगणना से, एक चीज ये याद रखना, तो ये आपको पढ़ना है। दूसरी जरूरी चीज बेटा, आप कैसे और अच्छा स्कोर कर सकते हैं, देखो आप क्या करो, आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो उसको बोल बोल के, बोल बोल के पढ़ने का प्रयास करो। एक बार पढ़ लिया फिर उसको बोलने की कोशिश करो, एक बार पढ़ लिया फिर उसको मन में, मन में याद करो, आँखें बंद करके जो भी पढ़ा है। जैसे आपने मान लीजिए यूपी के बारे में पढ़ा कि यूपी के पहले मुख्यमंत्री ये थे, यूपी के पहले राज्यपाल ये थे, 10-12 पॉइंट पढ़ लिए, फिर उस कॉपी को सामने रखी रहने तो बेशक, लेकिन आँखें बंद करके याद करने की कोशिश करो कि कितने पॉइंट्स आपको याद हो गए। एक ये बेस्ट तरीका है, ठीक है, जीएस को याद करने का। फिर तो एक तो याद करना है आपको, दूसरी चीज यह बेटा कि आपको क्या करना है, लिख के प्रैक्टिस करनी है।
आपको क्या करना है, जो भी आपने याद किया है ना उसको लिखने की कोशिश करो। कितने पॉइंट्स आपको याद होगा यूपी स्पेशल में, यूपी का राजकीय पक्षी, राजकीय वृक्ष है ना, पहला पशु, पहला मुख्यमंत्री, पहला राज्यपाल, सब कुछ लिख के लिख के लिख के लिख के कोशिश करो बेटा। बार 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 आपको क्या करना है, लिख के प्रैक्टिस करनी है। और कैसे बेहतर कर सकते हैं अपनी जीएस को बेटा, तो आपके रूममेट तो होंगे ही होंगे, रूममेट नहीं होंगे तो आपके घर में कोई ना कोई होगा ही, तो बस उसको कॉपी पकड़ा दो, उसको दे दो कॉपी। घर में कोई भी हो, आपके मम्मी हो, आपके पिताजी हो, आपका छोटा भाई हो, बड़ा भाई हो, इनमें से कोई नहीं है तो एक आदमी तो हर किसी के पास रहता है जिससे आप चैटिंग करते हैं, तो आप उस चैटिंग वाले से कह दो ले भाई मुझे याद करा दे, मुझसे क्वेश्चन पूछे इस टॉपिक में से। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, आपको उनसे कहना है कि सर हमसे क्वेश्चन पूछ लीजिए। जो भी आपकी फैमिली में भाई है, दोस्त है, मित्र है, आपकी सिस्टर है, आपकी फ्रेंड रहती हैं, जो भी हैं, आप उनसे कहिए कि मुझसे ये टॉपिक है और इससे जितने भी क्वेश्चन पूछना चाहें पूछ लीजिए। आपको उन क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। अगर वो भी तैयारी कर रहे हैं तो ये और पॉजिटिव चीज हो जाएगी। आप उनसे क्वेश्चन पूछो पूरे दिन और वो आपसे पूछेंगे, जीएस बड़े आराम से याद हो जाएगी, मैक्सिमम चीजें याद हो जाएँगी। तीसरी जरूरी बात बेटा याद रखिए, और जो छठवीं जरूरी बात है मैं आपको ये बता रहा हूँ कि टॉपिक वाइज सिलेबस को बांट लीजिए, सिलेबस को पूरा टॉपिक वाइज कवर कर लीजिए। आपको टॉपिक वाइज देखना है कि जैसे यूपी के लोक नृत्य, तो सारे के सारे लोक नृत्य एक जगह रख लिए आपने। यूपी की जनगणना तो पूरी जनगणना के इंपोर्टेंट फैक्ट एक जगह लिख लिया आपने। यूपी के बारे में पॉलिटिकल व्यू तो पूरा पॉलिटिकल व्यू एक जगह लिख लिया आपने, ठीक है। ऐसे ही हमें विटामिन्स पढ़ोगे तो विटामिन, सारी विटामिन्स एक जगह, उनसे संबंधित रोग एक जगह, उनके वैज्ञानिक नाम एक जगह। तो इस तरह से टॉपिक वाइज कैटेगराइज करके चीजों को आपको पढ़ना है और ज़्यादा से ज़्यादा लिख के प्रैक्टिस करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा एक दूसरे से क्वेश्चनिंग करनी है, पूछना है जो, और पूरे दिन सिर्फ फोकस। याद रखिए बच्चा, आपको भटकना नहीं है कि दोस्तों से बात करना है, इस समय रील से आपको दूर रहना है भाई। सबसे बुरी बीमारी जो है ना इस समय वो रील है, रील से आपको दूर रहना है, बिल्कुल रील देखनी ही नहीं है, दिमाग में ठान लो। WhatsApp को डिलीट कर दो, फेसबुक को हटा दो। WhatsApp बेशक मत करो क्योंकि WhatsApp पर काम के भी मैसेज आते हैं, लेकिन फेसबुक किसी काम का नहीं है, इंस्टाग्राम किसी काम का नहीं है आपके, उनको हटा दो। बात आ गई समझ में? और जितना हो सके उतना सिर्फ और सिर्फ किसको टाइम दो, पढ़ाई को, और कुछ करो मत। ये लास्ट टाइम की पढ़ाई ही आपका सिलेक्शन करवा देगी, इतना मैं आपसे वादा करता हूँ। तो इसमें आप मैक्सिमम स्कोर कैसे करेंगे और लास्ट टाइम की STRATEGY क्या रहेगी? लास्ट टाइम की STRATEGY यही है कि मैक्सिमम पढ़ो, लिखो और उसको याद करो, पढ़ो और याद करो और फिर लिखने का प्रयास करो जितना आपको याद हो रहा है, ठीक है। इसमें रफ कॉपी बिगड़ेंगी आपकी, रफ कॉपी बिगड़ जाए कोई दिक्कत थोड़ी है यार। एक रफ कॉपी बीस रुपए की, पचास रुपए की आती है, आप इकट्ठी सौ रुपए की, दो सौ रुपए की ले आओ और बिगाड़ो उनको, लिख लिख के प्रैक्टिस करो, लिख लिख के प्रैक्टिस करो, लिख लिख के प्रैक्टिस करो। जीएस आपको याद इसी तरीके से करनी है।
एक दूसरे से क्वेश्चनिंग करके याद करनी है। तो ये सबसे सही समय रहेगा कम टाइम में जीएस को फिनिश करने का, प्यारे साथियों। इसी प्रकार की वीडियोस में और भी लेके आता रहता हूँ, आप सभी चैनल को Subscribe कर लीजिए। Thank you so much. जय हिंद।